आप जो कह रहे हो कि अगर आप बढ़ गए तो आप कट गए, इसका मतलब क्या है कि आपको हिंदू मुसलमान को प्रमोट करना है। दूसरा, कांग्रेस जो जब जब कहते कि हम संविधान के रक्षक हैं, हम जाति प्रथा की बात नहीं करते, हम सबको समान अधिकार देते हैं, तो क्यों मुस्लिम जो कैंडिडेट था अनीस जी अहमद, इनको वहां पे जब टिकट मिल रहा था तो अनीस जी अहमद फॉर्म भरने, वो वो मेरे साथ ही थे, फॉर्म भरने जब वो नहीं जा रहे हैं और नेक्स्ट डे वो कांग्रेस में जा रहे हैं, मतलब ये कांग्रेस का षड्यंत्र था कि उनको मुसलमानों के मत तो चाहिए, दलितों के, मुसलमानों के, आदिवासी के तो इनको वोट्स चाहिए, लेकिन जैसे ही इनकी रिप्रेजेंटेशन की बात आ गई, जैसे ही इनको टिकट देने की बात आ गई, कांग्रेस अपने हाथ खड़े कर देता है। तो भाजपा और कांग्रेस में फर्क क्या है?
सत्ता संग्राम, आपका स्वागत है। महाराष्ट्र का इलेक्शन का बिगुल पूरे महाराष्ट्र में बज चुका है। हरियाणा और जम्मू कश्मीर के बाद झारखंड और महाराष्ट्र का इलेक्शन, ये एक पूरे देश के लिए एक घड़ी होती है कि कौन सी पार्टियां जीत के हाउस में जाएगी, उनके क्या मुद्दे रहेंगे। स्पेशली विदर्भ, ये जो बेल्ट है विदर्भ, इसमें जो सीटें आती है, आज हम बात कर रहे हैं पश्चिम नागपुर से जो वंचित बहुजन आघाड़ी के अधिकृत उम्मीदवार है यश गौरखेडे जी, उनसे बात कर रहे हैं और जानते हैं कि उनके झोले में उनके निर्वाचन क्षेत्र के लोगों के लिए क्या है, क्या उम्मीद करते हैं मतदाता उनसे और वो क्या स्लोगन लेके चल रहे हैं और क्या थीम है उनकी। आपका स्वागत है।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
हम देखते हैं आपकी विधानसभा विदर्भ में सबसे रिच और धनी एक व्यवसायिक लोगों का हब माना जाता है।
जी।
सीताबर्डी से लेके तो चाहे सिविल लाइन रहे, अंग्रेजों का बनाया हुआ डिज़ाइन है, काफ़ी चौड़े रोड है, तो नागपुर का एक अच्छा ग्रीन कल्चर भी हमको दिखता है, एक पहाड़ी का कल्चर भी दिखता है।
जी। जी। जी।
जाफर नगर का भी आप क्षेत्र आपके तरफ आता है। ये जो पूरी विधानसभा है, ये एक फेज़ हो गया रईसों का, तो बड़ी बड़ी झोपड़पट्टियाँ पहाड़ियों से लग के भी आप ही के विधानसभा में आती है।
जी।
आ, क्या झोली में है आपके आपके मतदाता, आ, क्या उम्मीद लगाए आपसे?
देखिए, सबसे पहली बात, अगर हम लोग स्पेशली पश्चिम नागपुर को हम लोग जब जब देखते हैं तो ये ये जो टैगलाइन लगाया जा रहा है ना, सबसे रिच है, सबसे रिच है, तो ये सबसे रिच का जो डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ हम कहेंगे संपत्ति, वो कितने लोगों के पास है और कितना बड़ा तबका है जो आज भी गरीबी में रह रहा है। आप नागपुर में जितनी बस्तियां हैं, उत्तर नागपुर को छोड़ के सबसे ज़्यादा बस्तियां कहीं अगर है, सबसे ज़्यादा गरीब लोग अगर कहीं है, तो वो पश्चिम नागपुर में ही है।
तो यहाँ पे आप ज्योग्राफिकली आप जब देखते हो तो आज से सौ साल पहले जब you know यहाँ पे जब सिविलाइजेशन जब हुआ, जब यहाँ जब यहाँ पे लोग जब माइग्रेट किए मध्य मध्य से पश्चिम के ओर, तो यहाँ पे पहाड़ी जो इलाके हैं जहाँ पे पहले खदानें थी, तो वहाँ पे लोग रह रहे हैं और तब से लेके अब तक उनकी जो परिस्थिति है वो वैसी की वैसी ही है। और आज जनता को ये चीज़ पता है कि हम लोगों ने साठ सालों में कांग्रेस को वोट दे के देख लिया, हम लोगों ने बीजेपी का एक कार्यकाल हम लोग अभी देख ही रहे हैं, तो हमारी ज़िंदगी में बदलाव आज तक नहीं आया। इसीलिए जी।
आपने सौ सालों का जिक्र किया, कम्युनिस्ट के बड़े नेता भी आप ही के निर्वाचन क्षेत्र से चुनकर जाते थे, ए बी वर्धन जी, बड़ा नाम है।
जी। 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 जी।
उनके बाद सुशीला बलराज जी 62 72 यहाँ से जीत के गए।
जी। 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 जी।
तो कम्युनिस्ट पार्टी रहे या फिर आईएनसी रहे यानी कांग्रेस पार्टी रहे या फिर भारतीय यानी बीजेपी रहे, भारतीय जनता पार्टी रहे, आ, क्या इनका यानी किसी भी जो प्रॉब्लम आप जिक्र कर रहे हैं कि गरीब लोग माइग्रेट होकर पहाड़ियों के इलाके में आए तो उनके जीवन के उत्थान के लिए क्या उनके बस्तों में कोई नीति नहीं थी?
हाँ। जी। जी। आप आप देख सकते हैं, मुझे इसके ऊपर टीका टिप्पणी करने की ज़रूरत ही नहीं है, वो आप आपके सामने लाइव है। AWAAZ INDIA जिस तरीके से ग्राउंड पे काम कर रहा है, आपको खुद को रियलिटी पता है कि लोग आज किस दर्द में, किस बदहाली में रह रहे हैं। और जितनी भी सरकारें आई गई उन्होंने अच्छा काम किया नहीं किया, मैं उसके ऊपर जाऊंगा ही नहीं। एंड ऑफ द डे बात यह है कि लोगों की ज़िंदगी बदली है क्या, लोग आज गरीबी से जो जूझ रहे हैं उनको उसका कुछ सॉल्यूशन मिला है क्या? तो आप देखेंगे उस, उसका जवाब है नहीं, उनको आज तक कुछ नहीं मिला। शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, ये जो तीन बेसिक मुद्दे हैं, इसके ऊपर तक कोई काम अभी तक नहीं हुआ। पैरेलली अगर आप जब ये आप जब ये जब वेस्ट कॉन्स्टिट्यूंसी आप जब जब देखते हो तो इतनी फेवरेबल है वो you know like उद्योग के लिए, बिजनेस के लिए, मार्केट के लिए, तो क्या वो डेवलप हुआ है क्या? तो इसका जवाब है नहीं, बिल्कुल नहीं हुआ। जितनी बस्तियां आप चाहे गिट्टी खदान बोलिए, चाहे पांढराबुड़ी अंबाझरी बोलिए, चाहे आप संजय नगर बोलिए, चाहे आप खलासी लाइन बोलिए जो इतनी पुरानी बस्ती है, चाहे आप वो गोरेवाड़ा की बस्ती बोलिए, इनका क्या डेवलपमेंट हुआ है क्या? इनके पास माल की पट्टे ही नहीं है, इनके पास जो बेसिक राइट है वही नहीं है। हमारा जो फंडामेंटल राइट है जिसमें हम लोगों को राइट टू लाइवलीहुड आर्टिकल 21 जिसके अंतर्गत हमको जीने का अधिकार में घर का भी एक चीज दिया गया है, तो क्या वो हमारे पास है? वो नहीं है। तो सरकार ने जितना भी कोई काम किया है, एंड ऑफ द डे बात यह है कि जनता को इस बार जो है वो अब नेता नहीं चाहिए।
क्या वजह देखते हैं कि क्या जातिवाद इसका कोई जड़ है या फिर फेवरेटिज्म जड़ है या फिर कास्ट पॉलिटिक्स? आपके निर्वाचन क्षेत्र में हम जब नाम देखते हैं तो एक कास्ट फैक्टर का भी हम जिक्र देखते हैं। क्या तोड़ होना चाहिए आपके बस्ते में, क्या निवारण है? अगर से प्रॉब्लम है तो उसका सोल्यूशन क्या देखते हैं आप? एक युवा चेहरा है, बिगनिंग है आपकी पॉलिटिक्स की, क्या सोल्यूशन देखते हैं?
एग्जैक्टली, मैं एग्जैक्टली राइट राइट राइट। देखिए, आप ना दो टाइप की राजनीति होती है, एक जो कांग्रेस बीजेपी है वो करती है जात की पॉलिटिक्स।
हम्म।
जाति प्रथा ये इस देश की सच्चाई है।
क्या कैसे जात की पॉलिटिक्स आप आरोप लगा रहे हैं तो एग्जाम्पल क्या देंगे?
इसमें अब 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 जाति और धर्म की पॉलिटिक्स एग्जाम्पल, अभी आपने देवा भाऊ का एक बहुत बड़ा स्लोगन सुना, हर जगह पे देवा भाऊ देवा भाऊ, मतलब बीजेपी उसको ट्रेंड करवा रही है।
आपसे ही, आप ही के निर्वाचन क्षेत्र से गए हैं वो देवेंद्र फडणवीस जी।
सब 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 जगह पे ये, सब जगह पे सिर्फ वेस्ट कॉन्स्टिट्यूंसी की बात नहीं है, पूरे के पूरे महाराष्ट्र में ये बात फैलाई जा रही है कि देवा भाऊ इज ग्रेट, वो हमारे भाऊ है और उन्होंने हमारे लिए काम किया। अब मुझे एक बात बताइए, जब देवेंद्र फडणवीस ने जब इतना अच्छा काम किया है तो बटोगे तो कटोगे, ये जो स्लोगन जो बीजेपी चला रही है, इसका मतलब क्या है कि भैया आपने काम किया नहीं है, अब लोगों को आप जो कह रहे हो कि अगर आप बढ़ गए तो आप कट गए, इसका मतलब क्या है कि आपको हिंदू मुसलमान को प्रमोट करना है। दूसरा, कांग्रेस जो जब जब कहते हैं कि हम संविधान के रक्षक हैं, हम जाति प्रथा की बात नहीं करते, हम सबको समान अधिकार देते हैं, तो क्यों मुस्लिम जो कैंडिडेट था अनीस जी अहमद, इनको वहां पे जब टिकट मिल रहा था तो अनीस जी अहमद फॉर्म भरने, वो वो मेरे साथ ही थे, फॉर्म भरने जब वो नहीं जा रहे हैं और नेक्स्ट डे वो कांग्रेस में जा रहे हैं, मतलब ये कांग्रेस का षड्यंत्र था कि उनको मुसलमानों के मत तो चाहिए, दलितों के, मुसलमानों के, आदिवासी के तो इनको वोट्स चाहिए, लेकिन जैसे ही इनकी रिप्रेजेंटेशन की बात आ गई, जैसे ही इनको टिकट देने की बात आ गई, कांग्रेस अपने हाथ खड़े कर देता है। तो भाजपा और कांग्रेस में फर्क क्या है? अगर मैं बात करूँ वर्गीकरण की, सुप्रीम कोर्ट ने ऐतिहासिक इतना बड़ा जो निर्णय दिया है जो आरक्षण के खिलाफ है, उसके लिए कांग्रेस ने क्या किया? आज से छह महीने पहले अगर मैं कहूंगा तो कांग्रेस के राहुल गांधी ने, मल्लिका अर्जुन खड़गे ने, विकास जी ठाकरे ने, सारे के सारे लोगों ने कहा कि हम संविधान के रक्षक हैं, संविधान खतरे में है, मनुस्मृति ये लोग लागू करेंगे तो हमको आप वोट दो। पूरा का पूरा S C, S T, O B C ये खड़ा हो गया कांग्रेस के पीछे, खड़ा हो गया। और इन्होंने क्या किया? वर्गीकरण का जब मुद्दा है तो कांग्रेस का काम था नहीं हम लोग संविधान को बदलने नहीं देंगे, सत्ता विपक्ष नेता है राहुल जी गांधी। क्या किया उन्होंने? एक स्टेटमेंट आप मुझे आ, आ, बता दीजिए।
भाजपा कहती है कि संविधान खतरे में नहीं है, कांग्रेस कहती है कि संविधान खतरे में है। वंचित बहुजन आघाड़ी इस पर, इस स्टेटमेंट पर क्या राय रखती है अपनी?
देखिए, मेरा ऐसा मानना है कि आरक्षण इस बार खतरे में है और आरक्षण जो है ये रीढ़ की हड्डी है संविधान की, जिसने सारे लोगों को सम्मान से जीने का, समानता का, समता का उन्होंने एक अधिकार दिया है।
अच्छा,
और अगर आरक्षण में अगर वर्गीकरण के ऊपर कांग्रेस पार्टी खुद जब कहती है कि हम रक्षक हैं और पैरेलली रेवंत रेड्डी जो उनके मुख्यमंत्री है तेलंगाना के, वो उसको इम्प्लीमेंट करवाते हैं, पहला वो स्टेट बन गया जिसने वर्गीकरण को इम्प्लीमेंट करवाया है। इसका मतलब क्या है कि आप एक साइड झूठ बोलते हो, आप एक साइड कहते हो कि भैया मैं रक्षक हूँ और एक साइड आप भक्षक बन जा रहे हो। तो देखिए, मेरा एक ही कहना है कि डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर ने आरक्षण दिया ना, संविधान बनाया ना, अंबेडकर भी जिंदा है, टाइगर भी जिंदा है। श्रद्धेय बाबा साहेब अंबेडकर जो उनके खून है, अंबेडकर परिवार के एक स्तंभ है, वो आज जिंदा है।
क्या उनकी दहाड़, जो दहाड़, उनकी जो दहाड़ है आंबेडकर साहब की दहाड़ आपकी विधानसभा तक आवाज आएगी?
बिल्कुल। अच्छा, मुझे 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 एक बात बताइए, जब हिंदू जा रही है, जा रही है, आप इतिहास उठा के देख लीजिए, कौन से गरीब के बच्चे को आमदार का टिकट मिला बताइए मुझे।
पश्चिम नागपुर तक वो आवाज आएगी?
बताइए आप मुझे। चलो आप एक लिस्ट निकलवा लीजिए और आप उनका एफिडेविट चेक करिए, वो लोग कौन से समाज से आते हैं। हम लोग समाज देख के वोट देते नहीं है, लेकिन पहली बार अगर एक बस्ती के पढ़े लिखे बच्चे को, बस्ती के मजदूर के बच्चे को अगर टिकट मिल रहा है तो मुझे लगता है कि ये रिप्रेजेंटेशन है। और ये सिर्फ कास्ट और कास्ट और रिलीजन का नहीं है, ये क्लास का है। एक बहुत बड़ा तबका, जैसे कि आपने कहा कि West Nagpur में बहुत अमीरी है, लेकिन एक बहुत बड़ा West Nagpur भी है जहाँ पे गरीबी है।
क्या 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 उठाएँगे मुद्दे आप जनता के?
बिल्कुल
जब आप विधिमंडल में जाएँगे तो आप जो मुद्दे जो उठाएँगे, क्या आपके पास बस्ते में क्या है मैनिफेस्टो में आपके पास?
जैसे स्टेट के लेवल पे हाँ, श्रद्धेय बाबा साहेब अंबेडकर ने एक एक मैनिफेस्टो दिया है जहाँ पे वो सबसे पहले आरक्षण की बात करते हैं। वैसे ही जब मैं अगर लोकल मुद्दों की मैं अगर बात करूँगा तो पांच संकल्प है हमारे। पहला संकल्प, गरीबी में हम लोग इसीलिए जा रहे हैं क्योंकि सरकारी स्कूलों को प्रॉपर तरीके से बंद करवाया जा रहा है और बंद करवाने के बाद प्राइवेट स्कूल को प्रमोट किया जा रहा है। एक बार एडमिशन हो गई तो आपको डेढ़ से दो लाख रुपए ऑन एन एवरेज सालाना एक बच्चे के ऊपर आपको खर्च होता है। ये इतने गरीब है कि ये इनको बैंक खड़ा नहीं करता, ये इतने गरीब है कि इनको बचत गट से उतना पैसा नहीं मिल पाता, ये इतने गरीब है कि साहूकार इनसे 20 से 30 परसेंट का ब्याज लेता है। जब से हम लोगों को शिक्षा का अधिकार मिला है तो हर माँ बाप चाहता है कि उसका बच्चा पढ़े, चाहे सरकारी स्कूल में चाहे प्राइवेट स्कूल में, लेकिन पढ़े। तो वो पढ़ाने के लिए ये लोग कर्जा ले रहे हैं और ये गरीब बनते जा रहे हैं। दूसरा, अगर कुछ भी करके इन्होंने कर्जा भी ले लिया, बच्चों को उन्होंने M B A, B A, you know, P H D तक का वो कर लिया, लेकिन आज वो बेरोजगार है। पंद्रह हजार की नौकरी नहीं मिल रही है। समृद्धि महामार्ग आपने बना लिया नागपुर टू पुणे, राइट, वो आपने क्यों बनाया? यहाँ से नागपुर के बच्चों को बाहर भेजने के लिए, इसीलिए आपने वो शायद बनाया है। नागपुर के पढ़े लिखे युवा, यहाँ पे सिर्फ युवाओं का पलायन नहीं हो रहा है, यहाँ पे पूंजी का पलायन हो रहा है। एग्जाम्पल, अगर यहाँ पे टैरिफ जो है, लैंड का टैरिफ, वाटर का टैरिफ मिहान में अगर वो कम कर दिया जाए तो कंपनी यहाँ पे आएगी। कंपनी अगर यहाँ पे आएगी तो विदर्भ के जो बच्चे हैं ग्यारह जिलों के, वो यहाँ पे आएंगे। यहाँ पे जब वो किराए से रहेंगे तो वो एक हेल्प लगाएंगे। हेल्प मतलब हमारे घर पे जो आंटी जो काम करने के लिए आती है वो लगाएंगे, मेस लगाएंगे, रेंटेड जगह पे वो लोग रहेंगे, तो ऑटोमेटिकली यहाँ की जो छोटी इकोनॉमी है वो बढ़ने लगेगी। लेकिन वो लोग ये नहीं चाहते।
अच्छा,
अगर बच्चों को उन्होंने पढ़ा लिखा के you know यहाँ पे अगर जॉब्स दे दी तो यहाँ पे बच्चे उनके सियासत पे सवाल उठाएंगे, वो नहीं चाहते।
ओके।
गरीब का बच्चा गरीब ही रहे, गरीब का बच्चा जूझता ही रहे, गरीब का बच्चा अशिक्षित रहे के बेरोजगार ही रहे, यही कांग्रेस और भाजपा की रणनीति रही है इतने सालों से। इसलिए इसको दूर करने के लिए नागपुर का बेटा, बस्ती का बेटा, एक you know एक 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 बेटे की गारंटी, नेता की नहीं, एक बेटे की गारंटी वो लेके आया है कि पहला संकल्प ये है यहाँ में जितने महानगर पालिका की स्कूल जो बंद कराई गई है उसको आमदार की निधि से उसको रिवाइव किया जाए, री इनकारनेट किया जाए, मतलब वो स्कूल वैसी की वैसी बट उसको वापस बनाया जाए, तरीके से बनाया जाए।
हम्म।
दूसरा, यहाँ पे एटलीस्ट पांच बड़े हाई स्कूल्स की ज़रूरत है सेंट्रलाइज्ड फॉर्मेट में, यहाँ पे स्कूल्स की ज़रूरत है जहाँ पे गरीब के बच्चे अच्छे से पढ़ पाए। दूसरा यहाँ का सबसे बड़ा मुद्दा है वो है हेल्थ केयर का। आप देखिए जब जब जीएमसी जब बना था तब नागपुर की तादाद जो जो थी वो ऑलमोस्ट एक लाख अस्सी हज़ार के आसपास थी। एक लाख अस्सी हज़ार लोगों के लिए एक जीएमसी था। आज हमारी आबादी 40 लाख क्रॉस कर दी है, फिर भी आज हमारे पास जीएमसी और मेयो ही है। और वेस्ट कॉन्स्टिट्यूंसी में एक भी हॉस्पिटल नहीं है।
हम्म।
वो तो वो तो अच्छी बात है कि वंचित बहुजन आघाड़ी ने ये जो संकल्प लिया है हॉस्पिटल बनाने का, तो यहाँ के जो विद्यमान आमदार थे उन्होंने कल एक वीडियो बनाकर डलवाया कि हम लोग हॉस्पिटल बनाने जा रहे हैं।
अच्छा।
तो यही वंचित का इफेक्ट है, हम लोग मुद्दे उठा रहे हैं और ये ग्राउंड के मुद्दे हैं।
दूसरा एक और एंगल देखते हैं हम लोग कि आपके विधानसभा में एक भूमाफिया का भी एक देखते हैं हम रैकेट।
एग्जैक्टली, मैं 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 इसी पे आ रहा था।
जैसा आज 2024 में हम देखते हैं कि विकास ठाकरे, सुधाकर कोल्हे, प्रकाश गजभिये बीएसपी से, और एक नरेंद्र जिचकार जो कांग्रेस के बागी उम्मीदवार हैं, निलंबित हैं।
जी जी
एक नाटकीय ढंग ढंग से हमने देखा कि विकास जो सिटिंग एमएलए हैं उनके साथ नरेंद्र जिचकार का एक कंट्रोवर्सल जिसको कोल्ड वार भी कहा सक कहा जा सकता है।
जी,
तो क्या ये एक धन्ना सेठ व्यापारी इसमें आप कुछ देखते हैं?
वो उनको पूछना पड़ेगा आपको, वो उनके पार्टी का इंटरनल मैटर है। मैं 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 बेसिकली मैं जनता के लिए यहाँ पे बैठा हूँ।
पर उसी से लगकर हमने देखा है कि हम देखते हैं उसी से लग के जब गरुड़ा कंपनी पर एलिगेशंस लगे, अंबाझरी में जो बाबा साहब बाबा साहब आम्बेडकर का जो स्मारक का एक साल तक नागपुर के एलाइट क्लास ने उस आंदोलन आंदोलन को रूल किया, तो आ, क्या यानी
जी, तोड़ने का, बिल्कुल बिल्कुल। एलाइट क्लास बोल रही है आप कांग्रेस क्लास बोल रहे हो? आप पहले उसको कंप्लीट कर लीजिए।
दोनों दोनों उसमें क्या किस क्या अभी भी है कि क्या भूमिका थी उस आंदोलन के लिए?
देखिए, पहले मैंने कहा कि यहाँ पे स्कूल्स की ज़रूरत है।
हम्म।
यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ के वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के डेटा के हिसाब से यहाँ पे एटलीस्ट दो बड़े हॉस्पिटल्स की ज़रूरत है एक कॉन्स्टिट्यूंसी में।
हम्म।
पश्चिम नागपुर के लोग इतने मारे गए थे कोरोना में, बेड नहीं मिल रहा था, ऑक्सीजन नहीं मिल रहा था।
हम्म।
आप लोग वहाँ पे रिपोर्टिंग कर रहे थे, आप देख रहे थे कि लोग कैसे मारे जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
मेरे खुद के कई लोग मारे गए, क्यों? उनके पास पैसा था लेकिन सिस्टम ही नहीं था। तो आप इसको पैसों को लेके आप सिस्टम को आप जोड़ नहीं सकते।
हम्म।
आपके पास बहुत पैसा है, लोग करोड़ों रुपए खर्च कर रहे थे रेमडेसिविर के लिए, बेड के लिए, ऑक्सीजन के लिए, धंधा बन गया था, लेकिन क्या उनको मिला? उनको वो नहीं मिला। तो यहाँ पे दो बड़े हॉस्पिटल्स की ज़रूरत है। तीसरा भी आपने जो पूछा लैंड माफिया का, आप विद्यमान आमदार जी के पूरे के पूरे फैमिली का आप एफिडेविट चेक करवा लीजिए एक बार। जितने यहाँ पे you know land mafia के जो काम हुए हैं, इसके पहले यहाँ के जो देवेंद्र जी फडणवीस जब यहाँ के जब आमदार थे, आप उनके आप एफिडेविट्स आप चेक कर लीजिए, उनके जितने क्लोज वंस हैं आप उनके आप एफिडेविट चेक कर लीजिए, आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से लैंड का घोटाला हुआ है। ये जो स्कैम है ना पूरा का पूरा, ये काम कैसे करता है आप सोचिए। एक चीज़, मेरे पास पैसे नहीं है, मैं क्राउड फंडिंग कर रहा हूँ, मैं लोगों से चंदा इकट्ठा कर रहा हूँ कि ये जनता का इलेक्शन है। जब मैं कह रहा हूँ कि मैं नागपुर का बेटा हूँ तो नागपुर के जो परिवार है वो मुझे पैसा दे रहे हैं इलेक्शन लड़वाने के लिए।
हम्म हम्म।
इतना पैसा ये नेताओं के पास कहाँ से आ रहा है? पाँच पाँच करोड़ रुपए की वो एडवर्टीजमेंट दे रहे हैं, दो दो करोड़ रुपए वो खर्च कर रहे हैं अपने जन्मदिन के दिन। ये इतना पैसा कहाँ से आ रहा है? ये पैसा आ रहा है लैंड माफिया से।
इलेक्शन कमीशन के कुछ रूल्स और रेगुलेशन है, वो क्या कर रहे हैं?
एग्जैक्टली इलेक्शन कमीशन, इलेक्शन कमीशन कर क्या रहा है? हम आज एक एक झंडे का हिसाब दे रहे हैं, इनके पास इतना पैसा कहाँ से आ रहा है? आप खुद देखिए। एक एडवर्टीजमेंट में आज मीडिया का रेट इतना ज्यादा बढ़ गया है, ये आपको भी पता है ये किस तरीके से ये हैंडल हो रहा है।
हम्म।
इतना पैसा ये इनके पास आ रहा है माफिया से। माफिया का डील क्या होता है? मान के चलिए कि अगर आप माफिया है और आप मुझे आके कह रहे हैं कि यश भाई मैं आपको पाँच करोड़ रुपए दूंगा और मुझे इलेक्शन लड़ना है, तो बदले में मैं तो आपको कुछ ना कुछ दूंगा ना। डील ये, ये होती है गिव एंड टेक।
यानी गिव एंड टेक।
अगर मुझे कहीं से पैसा मिल रहा है किसी एक माफिया से, तो उसका डील यही है कि प्राइम लोकेशन पे जो बस्ती है जहाँ पे हमारे बहुजन लोग रह रहे हैं, वो बस्ती के बदले में हमको पैसा मिलता है। और वो पैसे जब जैसी पैसा मिला और मैं आमदार अगर बन गया, जो आज के पहले जो हुआ है, तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, मैं वो जगह को हटाने की मैं पूरी कोशिश करूँगा। ये मेरे साथ भी हुआ था।
हम्म।
शिव कृष्ण धाम नाम की एक बस्ती है, वहाँ पे बहुत बड़े-बड़े बिल्डर्स आने की उन्होंने कोशिश की है, लेकिन मतलब मैं नहीं कहूँगा मेरी वजह से, लोग, लोगों की अवेयरनेस की वजह से, इस देश के संविधान की वजह से और मेरे एक छोटे से प्रयास की वजह से आज वो बस्ती को है कहीं ना कहीं वो जिंदा है और लोगों के हाथ में है। अगर यहाँ के आमदार, यहाँ के खासदार अगर चाहे, सबको वो लोग बेघर कर देंगे और नागपुर के वो बाहर भेज देंगे। यही उनका प्लानिंग है।
हम अंत में है, चर्चा के अंत में है, समय की एक नज़ाकत है।
जी। जी।
हम देखते हैं आपने समस्या तो बताई, एक उसका एक प्रोसेस है, उस समस्या को समस्या एकदम यानी विध्वंसकारी रूप में आने के लिए उसकी एक प्रोसेस है, टाइम उसका एक टाइम लग गया इस कल्चर तक आने को।
जी, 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 जी। जी। जी, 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 जी।
उसके ऊपर आप हम कभी बात करेंगे आपसे, डीपली बात करेंगे, लेकिन आपके पास अंत में आपके वोटर्स के लिए क्या अपील करेंगे आप?
जी। देखिए, हम, मैं आपको जैसा मैंने कहा ना कि हमारे एकदम तीन स्पेसिफाइड मुद्दे हैं, शिक्षा, रोजगार और स्वास्थ्य।
हम्म।
और चौथा सबसे इम्पोर्टेंट है, यहाँ के बहुत बड़े तबके के ऐसे लोग हैं जिनके पास आज घर तो है लेकिन उसका मालकी पट्टा नहीं है। और सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक नया कॉरपोरेशन बनाया है एक बिल के अंतर्गत जि-, जिसका नाम है N L M C, national land monetisation corporation, जिसका काम ये क्लियरली लिखा हुआ है, देश में कोई भी ज़मीन हो उसका वो प्राइवेटाइजेशन कभी भी कर सकते हैं, उसको मोनेटाइज कर सकते हैं, उसको अडानी अंबानी जैसे जो उद्योगपति है उनको बेच सकते हैं। तो इसमें कल चल के अगर ये लागू महाराष्ट्र में हो गया तो हमारे जितने लोग हैं वो बेघर हो जाएंगे। और संविधान ये कहता है कि मालकी पट्टे ये उनका अधिकार है, वो उनको मिलना चाहिए। तो यश गौरखेडे, मुझे मैं जीतू हारू उसमें मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं मैं पिछले आठ सालों से बस्तियों के लिए मैं काम कर रहा हूँ। अगर जनता ने मुझे वोट दिया तो इनके छाती पर सिलेंडर रख के मैं सारे के सारे लोगों को दो से तीन महीनों के अंदर, हार्डली तीन महीनों के अंदर इनको मैं मालकी पट्टे दिलवाऊंगा। दूसरा, यहाँ के रोजगार का इतना बड़ा मुद्दा है कि हमारे पास इतनी बड़ी लैंड है आज मिहान में कि दस लाख युवा वहाँ पे रोजगार उनको मिल सकता है। अगर एक्सपर्ट्स से बात आप करेंगे आपको यही वो बात कहेंगे, लेकिन इनकी वो इच्छा नहीं है। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा, गरीबी। गरीबी से निकलने का एक आखिरी उपाय यही है कि CD ratio, credit deposit ratio, जो आरबीआई का गाइडलाइन में क्लियरली लिखा गया है कि आप जितना टैक्स भर रहे हो उस उसमें से सत्तर से अस्सी परसेंट आपको ऋण के तौर पे, लोन के, के तौर पे आपको मुहैया वो दिया जाए। लेकिन क्या वो मिल रहा है? वो नहीं मिल रहा। तो हम लोग साहूकार के पास जाके दस से बीस परसेंट ब्याज पे हम लोग पैसा लेके हम लोग गरीब होते जा रहे हैं। तो इसको सॉल्व करने का यही तरीका है, स्वास्थ्य, रोजगार, शिक्षा, ये मालकी हक के पट्टे, और सबसे इम्पॉर्टेंट वो है आरक्षण। आरक्षण अगर रहेगा तो हमको आगे हमारे आ, आने वाली पीढ़ी को कुछ ना कुछ मिलेगा, वरना अगर आरक्षण खत्म हो गया तो आने वाली जो पीढ़ी है वो बर्बाद हो जाएगी। ऐसे जो जो नेता जो समाज को, अंबाझरी का आपने जो मुद्दा निकाला, ऐसे जो नेता समाज को जो झूठ कहते हैं कि दो सौ बहत्तर दिन उनको बिठाते हैं ये कह के कि बीस एकड़ के डॉक्यूमेंट्स हमारे पास है, लेकिन वो आज तक विफल रहे। मैं आपके सामने, कैमरे के सामने कह रहा हूँ, मैं आज भी उनको चैलेंज करता हूँ, आज भी मैं उनको चैलेंज करता हूँ, हिम्मत है तो आइए मेरे सामने और बात करिए कि ये बीस एकड़ की जगह राखी थी, आपने वो नहीं किया, इसीलिए नागपुर के बेटे ने, पश्चिम नागपुर के बेटे ने डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की मूर्ति वहाँ वहाँ पे हम लोगों ने स्थापन की है। तो ये सारी की सारी चीज़ों से लोग तंग आ गए हैं। भाजपा और कांग्रेस ये एक ही है, और अगर संविधान को बचाना है, आरक्षण को बचाना है, आने, आने वाली पीढ़ी को उनको अगर हक दिलाना है, तो वो श्रद्धेय बाबा साहेब आम्बेडकर खुद, आम्बेडकर खुद ये खुद कर सकते हैं और कोई नहीं कर सकता।
जिस तरीके से विकास की गंगा हमने सुना है कि पूरे देश में हमारे मोदी जी भी कहते हैं हम महाशक्ति बन रहे हैं, जो पश्चिम के विकास ठाकरे जी है वो बोलते हैं कि विकास हुआ हमारे शासनकाल में, पर यश जी ये बात कर रहे हैं कि मुझे यश मिलेगा इन मुद्दों के साथ जो देश और दुनिया के जो मुद्दे हैं, लेकिन विधि पालिका और लोकसभा के मुद्दे, ये दोनों मुद्दे जनता तय करती है और वहाँ के नेता नीति बना बनाने वाले लोग तय करते हैं। कल्चर अगर से ख़राब है तो उसको सुधारने के लिए वक्त लगता है। अगर से ईसीआई की भूमिका गलत है तो हमको कंप्लीट इलेक्ट्रल रिफॉर्म की ज़रूरत है। अगर से वोट की सिस्टम की कुछ प्रॉब्लम्स है तो हमको उसको रेक्टिफाई, रिकंस्ट्रक्शन करने की ज़रूरत है। कल्चर बदलने के लिए एक कल्चर को नया जन्म देने की ज़रूरत है। हम बात कर रहे थे पश्चिम से अधिकृत उम्मीदवार वंचित बहुजन आघाड़ी के यश गौरखेडे जी से। ऐसे ही तमाम मुद्दों के साथ इस महाराष्ट्र और इस झारखंड इलेक्शन में आपको जोड़े रखेंगे। आपका धन्यवाद, आपने अपना बहुमूल्य वक्त हमें दिया।
Thank you so much.